Hi guys, ये Devang Maheshwari this side. Russia Ukraine war का एक इम्पैक्ट जो मेजरली पड़ रहा है वो पड़ रहा है क्रूड ऑयल पे। देखिए, रशिया जो है वो second largest oil producing nation है। अब इस वॉर के कारण काफ़ी सप्लाई रिस्ट्रिक्ट हो रहा है और उसके कारण हमें क्रूड ऑयल में एक ओवरऑल पंप देखने को मिला है। वो क्रूड ऑयल जो 85 86 डॉलर के आसपास था लास्ट 4-5 सेशन पहले, वो आज 110 डॉलर के पार है। यानी कि सीधा सीधा 25 टू 28% हमको यहाँ देखने को मिला है क्रूड ऑयल में पंप। इसका इंपैक्ट की बात करते, वो सारी कंपनीज जहाँ पे क्रूड ऑयल डेरिवेटिव्स एक major proportion of raw material बना रहे थे, वह सब पे एक्सपेक्टेड है कि आने वाले टाइम में मार्जिन पे प्रेशर पड़ेगा और उसके कारण जो प्रॉफिट्स है वो उतने अच्छे नहीं आ पाएंगे जितने अदरवाइज आते। और इसी कारण हमको इन सब कंपनी, स्पेसिफिकली जो भी केमिकल कंपनीज है, पेंट कंपनीज है, इनमें एक अच्छा ओवरऑल ड्रॉडाउन देखने को मिला है पिछले 4-5 सेशन में। अगर हम बात करें पेंट सेक्टर की, तो हमें यहाँ पे asian paints जो है वो पिछले 3 सेशन के अंदर 13% तक गिर चुका है। Berger Paints 6%, Kansai Nerolac 5%, Sirca Paints 10% और इंडिगो पेंट्स की बात करें तो वो 5% तक गिर चुका है। सवाल ये आता है कि क्या अभी asian paints हमें खरीदना चाहिए या बहुत क्रैश होने के कारण हमें asian paints अभी बेच देना चाहिए। देखिए, पहले हम दो चीज़ों की बात करेंगे कोर यहाँ पे, और फिर हम तीसरे पे जाएंगे जो है हमारे चार्टिंग को, और वहाँ हम डिस्कस करेंगे डिटेल में टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से क्या करना चाहिए। सबसे पहली चीज़, ये जो ओवरऑल क्रूड ऑयल पे इम्पैक्ट पड़ा है ये एक स्पेशल सिचुएशन के कारण पड़ा है जो कि ये वॉर है। इसको कंट्रोल करने के लिए यूएस क्या कर रहा है कि यूएस के पास जो ऑयल रिजर्व्स है और काफ़ी सारे देश जिनके पास ऑयल के रिजर्व्स है वो वहाँ से ऑयल ऑफलोड कर रहे हैं, जिससे कि जो सप्लाई एकदम से कम हुआ है वो रिज्यूम हो जाए और प्राइसेस सेटल हो जाए। तो यूएस के पास जो ऑयल है, यूरोपियन नेशंस के पास जो ऑयल है, ये सब मिलके सप्लाई को वापस से रिज्यूम कर रहे हैं अपने रिजर्व्स में से बाहर निकाल कर। तो ये एक पहली चीज़ है जो आपको नोट करनी चाहिए कि शायद ये जो क्रूड ऑयल में ओवरऑल पंप है वो इसके बाद थोड़ा कम हो जाए। दूसरा, अगर हम देखें तो अगर हमें इस वॉर में कुछ चीज़ें वापस से पीछे की साइड होती हुई दिखती है तो भी हो सकता है कि हमें एकदम से क्रूड ऑयल के प्राइसेस वापस गिरते हुए दिखे। ये दो पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको आपके दिमाग में रहना है, इसलिए एकदम से आपको पैनिक में नहीं आना है और इनकी ओवरऑल डेप्थ को आपको समझना होगा। अब हम चलते हैं टेक्निकल चार्ट्स पे और हम वहां से ये समझते हैं क्या हमें अभी और asian paints खरीदने चाहिए या हमें यहाँ पे सेल कर देना चाहिए। चार्ट्स पे क्या है सपोर्ट लेवल्स, रेजिस्टेंस लेवल और क्या चल रही है साइकोलॉजी। चलिए मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। अब हम इन पॉइंट्स के बारे में डिटेल डिस्कशन करते हैं। ये अभी आपके सामने है asian paints का लॉन्ग टर्म चार्ट। देखिए, अगर हम asian paints की बात करें और ओवरऑल अगर हम लॉन्ग टर्म चार्ट को देखें तो एक चीज तो क्लियर समझ में आती है कि over the time Asian Paints का जो ओवरऑल लॉन्ग टर्म ट्रेंड रहा है वो तो अप ट्रेंड में ही रहा है।
अब हम बात करते हैं कि ओवरऑल कितना परसेंटेज स्टॉक टॉप से गिर चुका है। ये रहा स्टॉक का ऑल टाइम हाई। अभी अगर हम करंटली देखें तो स्टॉक अराउंड 25% तक का ओवरऑल टॉप से गिर चुका है पिछले चार पांच हफ्तों के अंदर। और पिछले एक वीक की बात करें तो एक वीक में अराउंड 13% 14% तक का फॉल हमको यहाँ पे देखने को मिला है। चलिए हम इसके आंसर के लिए एक थोड़ा बैक टेस्टिंग करते हैं asian paints के स्टॉक पे और हम ये देखते हैं कि क्या हुआ हिस्ट्री में जब जब asian paints में कोई फॉल आया है। हम देखते हैं यहाँ से ओवरऑल 2018 से देखते हैं, 2018 यानी कि ये पर्टिकुलर पॉइंट अगर हम यहाँ से देखें तो asian paints में अराउंड 20% का हमको फॉल देखने को मिला। कितने टाइम में? जुलाई 18 से लेकर नवंबर 18 में, यानी कि ऑलमोस्ट पाँच छह महीने में ये फॉल हुआ, हमको टोटल 23-25% का ड्रॉप देखने को मिला। उसके बाद अगेन यहाँ पे एक मेजर फॉल आया 2019 में, यहाँ से अगर हम देखें तो स्टॉक अराउंड 15% तक करेक्ट हुआ है। इसके बाद एक मेजर करेक्शन जो आया ये कोरोना वायरस क्रैश में आया, यहाँ पे स्टॉक अराउंड 23% तक का फॉल हुआ है। इसके बाद अगर हम देखें सो जनवरी 2021 यानी कि लास्ट ईयर, यहाँ पे फिर एक फॉल आया asian paints में और काफी तेजी वाला फॉल लग रहा था ये भी। और ये फॉल अगर हम देखें तो ये फॉल अराउंड 21% तक का रहा है। तो ऐसा हिस्ट्री में बहुत बार हुआ है, ऐसा नहीं कि asian paints कभी भी गिरा ही नहीं है, asian paints में भी फॉल आए। अगर हम इसके भी पीछे जाएंगे तो आपको यहाँ ये देखने को मिलेगा कि 2016 में भी यहाँ पे एक फॉल आया था बड़ा, और अगर हम ये फॉल देखें तो ये फॉल अराउंड 27% पे रुक गया था। तो पिछले पांच बार से जब जब over the time Asian paint stock में कोई फॉल आया है 25% तक का, 26%, 27% तक का भी स्टॉक हमेशा रिबाउंड ही मारा है, इससे ज्यादा स्टॉक वन साइडेड कभी नहीं गिरा है। तो अब अगर हम करंटली देखें तो ये स्टॉक भी 23-25% तक का डाउन है टॉप से। तो क्या हमें ये स्टॉक बेच देना चाहिए? इसका आंसर है नहीं। सिर्फ यही एक रीजन नहीं है कि हमें हिस्टोरिकली ऐसा देखने को मिला है। अगर हम इसके साथ देखें अभी तो ये जो स्टॉक है ये पर्टिकुलरली एक अच्छे सपोर्ट जोन्स पर है। मैं पहले इसको डिलीट कर देता हूं जिससे कि चार्ट थोड़ा और क्लियर हो जाए। अब हम यहाँ पे देखते हैं एक अच्छा सपोर्ट जोन। अगर हम यहाँ देखें तो ये पुराना बेस है और एक अच्छा सपोर्ट जोन करंटली स्टॉक बनाता है। सो पहली चीज कि स्टॉक में हिस्टोरिकली जब भी ऐसे ड्रॉडाउन्स हुए स्टॉक ने रिबाउंड ही मारा है। दूसरी चीज एक अच्छे सपोर्ट जोन पर है। तीसरी चीज, अगर आप एक्सटेंशंस के बारे में अभी समझते हैं, क्योंकि मैंने एक वीडियोस में आपको बताया था कि क्यों आपको एक्सटेंशंस के बारे में ध्यान देना है, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ये 20 वीक मूविंग एवरेज है और यहाँ से स्टॉक काफी एक्सटेंडेड है नीचे की साइड पे। जब भी इस तरीके का एक्सटेंशन हमको नीचे को देखने को मिला है, जैसे कि यहाँ पर यहाँ पर स्टॉक उस एक्सटेंशन से वापस से रिबाउंड मारा ही मारा है और यहाँ से भी ऐसा ही एक्सपेक्टेशन है कि हिस्टोरिकली जो चार्ट जिस तरीके से स्टॉक हमेशा से चल रहा है उस तरीके से ही आगे भी चलता ही रहेगा, क्योंकि क्रूड ऑयल ऐसा नहीं है कि कभी हिस्टोरिकली बढ़ा ही नहीं है। क्रूड ऑयल 110 के पहले पहले भी गया है। क्रूड ऑयल में हमेशा ऊपर नीचे कुछ ना कुछ किसी ना किसी ग्लोबल इश्यूज से चलता ही रहा है, और ये जो स्टॉक है इसने अपना पैटर्न कभी मिस आउट नहीं करा है, ये हमेशा उसी तरीके से फ्लो कर रहा है। तो पहली चीज, ओवरऑल ड्रॉ ड्रॉडाउन काफी हो चुका है, ये सेलिंग रुकनी चाहिए। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो हम पहले उनके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं, तो ये एक अच्छा जोन है एड ऑन करने के लिए इन दो रीजन से जो हमने डिस्कस करे। अगर आप एक मिड टर्म ट्रेंड फॉलोअर है तो ट्रेंड फॉलोइंग के लिए अभी ये स्टॉक राइप नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि अभी ये एक बहुत बेरिश कैंडल है। अगर हमको as a trend follower swing trader इस स्टॉक को लेना है तो हमको सबसे पहले तो डेली में जाना होगा कि हमारा एग्जीक्यूशन का जो टाइम फ्रेम होगा वो डेली टाइम फ्रेम होगा। वीकली से हमें वाइडर इंसाइट्स मिली और डेली से फिर हम एग्जीक्यूट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, अगर आपको एग्जीक्यूट करना है तो आपको यहाँ पे 10 day 20 day moving averages का थोड़ा वेट करना चाहिए कि स्टॉक उसके ऊपर चले जाए, क्योंकि तब तक क्या होगा कि हो सकता है स्टॉक यहाँ से थोड़ा बाउंस करे, क्योंकि ये एक एकदम सपोर्ट जोन से और काफी फॉल भी हो चुका है और ये वापस 10 वीक 10 डे EMA 20 EMA से आके रेजिस्टेंस ले। तो आपको वेट करना है कि यहाँ पे Moving Averages थोड़ा नीचे आए और ये स्टॉक वापस से उस Moving Averages को रिक्लेम करे, जिससे कि यहाँ पे हम ये बोल सके कि स्टॉक अब एक मिड टर्म शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेंड कर सकता है। तो हमको यहाँ पे कुछ बुलिश रिवर्सल्स के चीजें देखनी जरूरी हो जाती है। सिर्फ स्टॉक गिर के यहाँ पे पहुंच गया है इसलिए हम इसको नहीं खरीदेंगे, हमको हमारे सेटअप्स के लिए प्रॉपर बुलिश अटैक के लिए वेट करना पड़ेगा। तो ये है asian paints का ओवरऑल क्या हो सकता है। अगर अब तक आपको एनालिसिस अच्छा लग रहा है तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल का नाम है Equialpha_Stocks। ऐसी काफी सारी डिटेल माइन्यूट माइन्यूट टाइम पे आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। साथ में अगर आपको रिसर्च करने का तरीका सही लगता है और आपने अगर और भी पुराने मेरे जितने भी स्टॉक एनालिसिस के वीडियोस है वो देखे और आपको उनमें कुछ यूनिकनेस लगती है तो आप एक बार रिसर्च लैब को एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पे complete strategy plus all my live trades मैं एक रियल टाइम बेसिस पे शेयर करता हूँ। साथ में आप पास्ट रिकॉर्ड भी जाके देख सकते हैं। आप चैंपियन मेंबरशिप की तरफ एक बार लुकआउट कर सकते हैं अगर आपको सूटेबल लगे। सूटेबिलिटी किस किस के लिए है वो यहाँ पर है। अगर आप इस सूटेबिलिटी क्राइटेरिया में फॉल नहीं हो रहे तो प्लीज इसको ज्वाइन मत करिएगा। तो ये है asian paints का कंप्लीट एनालिसिस। लॉन्ग टर्म के लिए बात करी, शॉर्ट टर्म के लिए बात करी। वीडियो कैसा लगा कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा कि आपके लिए ये सेंस क्रिएट करता है कि नहीं। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. C A Devang Maheshwari.